आईपीएल खत्म होते ही केएल राहुल के इस खिलाड़ी का आ गया T20 वर्ल्ड कप में ऐसा तूफान 300 के स्ट्राइक रेट से ठोक दिया इतना रन, उड़ गया ऑस्ट्रेलिया, नहीं समझ पा रहे थे कप्तान, मैदान छोड़कर भागने लगे गेंदबाज। मात्र 25 गेंदों में कर दी रनों की बारिश, ठोक दिए इतने चौके छक्के की बौखला गए सभी गेंदबाज। अगर केएल राहुल ने किया होता इसका सही इस्तेमाल तो पक्का था लखनऊ बन जाती इस बार आईपीएल की चैंपियन। जिन गेंदबाजों के नाम से कांपते हैं बड़े बड़े बल्लेबाज, जिनके डर से पैर नहीं रख पाते हैं बड़े बड़े खिलाड़ी, उन्हीं बड़े बड़े गेंदबाजों को केएल राहुल के बल्लेबाज ने इतना कूटा कि सर पकड़कर बैठ गए। आईपीएल खत्म होने के बाद टी की तैयारी में पूरा देश जुट गया है। ऐसे में केएल राहुल के एक खिलाड़ी ने वार्म अप मैच में ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों के धागे खोल दिए। इतनी जबरदस्त कुटाई की कि बड़े बड़े गेंदबाज मैदान छोड़कर भागने लगे। कप्तान का दिमाग काम करना बंद कर बैठा, क्योंकि 300 के स्ट्राइक रेट से मात्र 25 गेंदों में मैदान के चारों तरफ से छक्के चौकों की बारिश दिखाई दे रही थी। इस तूफान को रोकने के लिए ऑस्ट्रेलिया ने पूरा दम लगा दिया, लेकिन सब बेदम हो गए और ये खिलाड़ी अकेले सबकी धुनाई करता गया। अभी तूफानी बल्लेबाज का तूफान देखकर पूरी दुनिया हैरान हो गई। चारों तरफ इस खिलाड़ी की चर्चा होने लगी। कुछ लोग कह रहे हैं कि आईपीएल में सभी विदेशी खिलाड़ी टाइम पास करने के लिए आते हैं और जब देश की बात आती है तो वो जीजान लगा देते हैं। शायद इसलिए केएल राहुल की तूफानी बल्लेबाज का तूफान देखकर आज दुनिया दहल गई। बता दें कि T20 वर्ल्ड कप 2024 के वार्म अप मैच में तबाही का ऐसा मंजर देखने को मिला जो किसी ने सोचा भी नहीं होगा। वेस्टइंडीज के विस्फोटक विकेटकीपर बल्लेबाज निकोलस पूरन ने तूफान मचा देने वाली पारी खेली। ऑस्ट्रेलिया और वेस्टइंडीज के बीच T20 वर्ल्ड कप 2024 का वार्म अप मुकाबला गुरुवार रात को पोर्ट ऑफ स्पेन के क्वींस पार्क ओवल मैदान पर खेला गया। वेस्टइंडीज ने इस वार्म अप मैच में ऑस्ट्रेलिया को 35 रनों से पीट दिया। वेस्टइंडीज ने इस वार्म अप मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टॉस हारकर पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में चार विकेट पर दो सौ सत्तावन रन स्कोर बोर्ड पर लगा दिए। वेस्टइंडीज के विस्फोटक विकेटकीपर बल्लेबाज निकोलस पूरन ने इस दौरान 25 गेंदों में 75 रन ठोक दिए। निकोलस पूरन की पारी में पांच चौके और आठ छक्के शामिल रहे। निकोलस पूरन ने 300 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी की और ऑस्ट्रेलियाई गेंदबाजों की धज्जियां उड़ाकर रख दी। बैटिंग के दौरान निकोलस पूरन का तबाही मचाने वाला ट्रेलर देखकर T20 वर्ल्ड कप 2024 से पहले ही वेस्टइंडीज की विरोधी टीमों के अंदर अभी से खौफ की लहर दौड़ गई। निकोलस पूरन के अलावा वेस्टइंडीज के कप्तान रोवमैन पॉवेल ने 25 गेंदों में बावन रन बनाए। रोवमैन पॉवेल की पारी में चार चौके और चार छक्के शामिल रहे। अंत में शेरफेन रदरफोर्ड ने भी 18 गेंदों में सैंतालीस रन कूट दिए। शेरफेन रदरफोर्ड ने भी चार चौके और चार छक्के उड़ाए। वेस्टइंडीज ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 20 ओवर में चार विकेट पर दो सौ सत्तावन रन स्कोर बोर्ड पर लगा दिए। दो सौ सत्तावन रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम 20 ओवर में सात विकेट पर 222 रन ही बना पाई। वार्म अप मैच में ऑस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी वेस्टइंडीज के मुकाबले कमजोर नजर आई। ऑस्ट्रेलिया ने वेस्टइंडीज के खिलाफ यह मैच 35 रनों से गंवा दिया। बता दें कि वेस्टइंडीज और अमेरिका की धरती पर T20 वर्ल्ड कप 2024 की शुरुआत 1 जून से होने जा रही है। T20 वर्ल्ड कप 2024 में टीम इंडिया अपने अभियान की शुरुआत 5 जून को आयरलैंड के खिलाफ करेगी। 9 जून को T20 वर्ल्ड कप में भारत का सामना चिर प्रतिद्वंदी टीम पाकिस्तान से होगा। वैसे T20 वर्ल्ड कप का बिगुल तो बच चुका है, अब पूरी दुनिया इस टूर्नामेंट का आनंद उठाएगी और चारों तरफ से दिग्गज खिलाड़ियों का बयान भी आ रहा है।
कई पूर्व दिग्गज खिलाड़ी अपने अपने हिसाब से इस बार T20 वर्ल्ड कप की चैंपियन टीम बता रहे हैं। वैसे आपको T20 वर्ल्ड कप में चैंपियन टीम कौन सी लगती है? कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें।